इंदु गोस्वामी जी आगे आई भी तो वो बोल रहे हैं कि ये बहुत ही छोटा सा मामला है। तो मैं क्या पूछना चाहती हूँ उनसे कि क्या अगर उनकी बेटी के साथ, उनके साथ, उनकी बहन के साथ, उनके परिवार में ऐसा हुआ रहता तो क्या उस वक्त भी वो ये बोलती कि ये मामला बहुत छोटा है? नरेंद्र मोदी जी बस विधायक को खरीदने में लगे हुए हैं, कैसे सत्ता में आऊँ, मन की बात बताऊँ, दिल की बात बताऊँ, लेकिन कुछ करके ना दिखाऊं। अब ये देश एक ही आदमी बचा सकता है, वो बस बोलूँ तो मैं एक ही आदमी है वो जो पूरा देश को बचा सकता है, वो खुद है नरेंद्र मोदी।
कौन है वो? नरेंद्र मोदी कैसे देश को बचा सकते?
हाँ जी बिल्कुल, अगर वो इस्तीफा दे दे।
नमस्ते, मेरा नाम आदित्य है और आप सभी का thepanchayat में स्वागत है। bilkis bano का मामला एक बहुत छोटा मामला है, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, भाजपा के एक सांसद हैं जो कि इंदु गोस्वामी, उन्होंने एक मीडिया कर्मी ने एक पूछा सवाल उनसे कि bilkis bano के मामला को आप कैसे देखती हैं, तो सांसद महोदय बहुत ही मुस्कुराते हुए जवाब देती हैं, bilkis bano का मामला बहुत छोटा सा मामला है। सोचिए, इतना बड़ा कांड, एक छोटा सा मामला जो कि भाजपा के सांसद इंदु गोस्वामी को दिखाई देता है। और भाजपा में ऐसा ऐसा नेत्री हैं, ऐसी ऐसी नेत्री हैं भाजपा में जो कि लगातार अपने ही एम्प्लॉय पे एक्सप्लॉयटेशन का आरोप उनके ऊपर लगते रहा है। जैसे कि अभी कुछ दिन पहले झारखंड से एक मामला आया था सामने कि कई सालों तक एक उनकी जो नेत्री हैं अपने घर में एक नौकरानी को रखती हैं, लगातार उनका उनके ऊपर अत्याचार होता है, उनके साथ बहुत सारी घटनाएं घटती हैं। उसके बाद वो मीडिया कर्म मीडिया में वो कैसे भी निकल के आती हैं, वो लड़की जो होती है उसमें से। तो हमारे साथ इस वक्त बात करने के लिए JDU नेत्री जो कि महिला महाप्रकोष्ठ की महासचिव हैं और इनका नाम सुप्रिया खेमका जी हैं, इनसे हम बातचीत करते हैं ये उस मामले को कैसे देखती हैं। मैम, सबसे पहले हमारे चैनल में आपका स्वागत है।
Thank you Aditya ji.
एक भाजपा की सांसद है इंदु गोस्वामी, bilkis bano मामले पे उन्होंने आज कमेंट्स किया है कि bilkis bano का मामला बहुत छोटा सा मामला है, क्या ये मामला देश भर में पूरा इसका विरोध हो रहा है, उनको लग रहा है कि बहुत छोटा सा मामला है, क्या कहना चाहेंगे आप इस पे?
आ, मुझे तो शर्म आती है ये बोलने में कि एक महिला होके दूसरी महिला की तकलीफ़ को वो इस तरह से कैसे बोल सकती हैं। इंदु गोस्वामी जी खुद एक महिला है, उसके बाद से bilkis bano जी के साथ जो भी हुआ वो उस दर्द को ना समझ के वो बोलती हैं कि ये बहुत ही छोटा सा मामला है। क्या अगर उनके घर के में भी ये मामला हुआ रहता, उनके किसी अपने के साथ ये ऐसा हुआ रहता, तो क्या वो उस वक्त भी यही बोलती कि ये bilkis bano का मामला बहुत ही छोटा है? इस तरह से वो बोल के देश की बेटियों को और असुरक्षित कर दिया उन्होंने। अब तो मुझे लगता है कि कोई डरेगा ही नहीं। अब अपराधियों को, बलात्कारियों को टीका किया जा रहा है, टीका करके आरती उतार के मिठाई खिला के उसे बाइज्जत बरी की जा रही है। तो मुझे ये लगता है कि अब बेटियां जो हैं भारत में और ज़्यादा असुरक्षित हो गई हैं, क्योंकि सांसद महोदय जो हैं वो बोल रही हैं कि ये बहुत छोटा मामला है। नरेंद्र मोदी जी के लिए, के लिए भी ये मामला कुछ नहीं है। स्मृति ईरानी जी जो सिलेंडर लेके आए दिन जो रोड पर नाचा करती थी, उनके लिए भी उन्होंने भी चुप्पी साध रखी है। कोई भी बीजेपी की महिलाओं ने कुछ भी इसके लिए कोई कदम नहीं उठाया। और इंदु जी स्वामी इंदु गोस्वामी जी आगे आई भी तो वो बोल रहे हैं कि ये बहुत ही छोटा सा मामला है। तो मैं क्या पूछना चाहती हूँ उनसे कि क्या अगर उनकी बेटी के साथ, उनके साथ, उनकी बहन के साथ, उनके परिवार में ऐसा हुआ रहता तो क्या उस वक्त भी वो ये बोलती कि ये मामला बहुत छोटा है? क्या देश की बेटी आपकी बेटी नहीं है? क्या वो आपके परिवार की नहीं थी या वो भारत की बेटी नहीं थी? या उसकी सुरक्षा आप लोगों का जिम्मेवारी नहीं था? सर माननी चाहिए इंदु गोस्वामी जी, अभी तक कोई ना कोई एक्शन लेना चाहिए था, जबकि भारत सरकार ने, मोदी जी ने बस एक जो नारा दिया है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, बस वो एक नारा बन के रह गया है। कहीं भी बेटियां सुरक्षित नहीं है और ये बयान के बाद तो मुझे लगता है कि बेटियां और ज़्यादा असुरक्षित हो गई हैं।
आप कैसे कह सकते हैं बेटियां सुरक्षित नहीं है? भाजपा भारतीय जनता पार्टी तो ये बोलती है कि हमारे राज्य में, हमारे देश में बेटियां सुरक्षित हैं।
आ, उनके बोलने से कुछ भी नहीं होता है। आप आए दिन देख रहे हैं कि रेप का केस कितना बढ़ता चला जा रहा है। आ, आए दिन आप सुन, सुन रहे होंगे कि छोटे छोटे बच्चियों के बच्चियों के साथ ऐसा हो रहा है। आ, उसके बाद से कोई सज़ा दिलाने वाला नहीं है, कोई ऐसा सख्त कानून नहीं बना है। बन, बनता बहुत कुछ है लेकिन उसके बाद से किसी चीज़ पे भी नियम कानून ठीक से पालन नहीं होते हैं। मनोबल इस तरह से बढ़ाया जाता है उनका बोल के कि ये मामला बहुत ही छोटा है। और यहाँ पे नरेंद्र मोदी जी बस विधायक को खरीदने में लगे हुए हैं, कैसे सत्ता में आऊं, मन की बात बताऊं, दिल की बात बताऊं, लेकिन कुछ करके ना दिखाऊं, वो इस चीज़ में लगे हुए हैं। तो इससे देश नहीं चलेगा। अब ये देश एक ही आदमी बचा सकता है, वो बस बोलूं तो मैं एक ही आदमी है वो जो पूरा देश को बचा सकता है, वो खुद है नरेंद्र मोदी।
कौन है वो? नरेंद्र मोदी कैसे देश को बचा सकते
हाँ जी बिल्कुल, अगर वो इस्तीफा दे दे तो ये पूरा देश बच सकता है। नरेंद्र मोदी अगर इस्तीफा दे तभी ये देश बच सकता है, नहीं तो ये देश बर्बादी की ओर बढ़ चला है।
वो तो अगले चुनाव की तैयारी में आप इस्तीफा की बात कर रही हैं।
जी बिल्कुल, चुनाव की तैयारी में है, लेकिन बेटियों की सुरक्षा, शिक्षा, जितनी भी योजनाएं उन्होंने बनाई थी आत्मनिर्भर बनाने बनाते बनाते वो भिखारी भारत बनाने में तुल चुके हैं। वो आ, कोरोना जैसी महामारी में जब पूरा भारत जूझ रहा था, वो बंगाल चुनाव में लगे हुए थे। वो आपने देखा होगा बंगाल चुनाव में लगे हुए थे, जहां वो सत्ता नहीं बना लेते हैं वो लोग विधायक खरीद के दूसरी पार्टी जो पार्टी करने वाली होती है उसको बर्बाद कर देते हैं। वो विधायक खरीद बिक्री का जो हमारे भारत का पैसा है उसे विधायक खरीद बिक्री का काम किया जा रहा है। तो कितना शर्म की बात है। वो कहते हैं कि मैं अठारह अठारह घंटे काम करता हूँ, अगर अठारह अठारह घंटे वो काम करते तो क्या ये देश की दुर्दशा ऐसी होती? bilkis बानो के साथ जो इतना गलत हुआ उसके अभी आ, उसको कड़ी से कड़ी सजा, या मैं तो फांसी की सजा की मांग करती हूँ, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उसे तिलक लगा के उसे रिहा किया गया। उसे
उसमें कुछ अच्छे अच्छे आचरण के हैं ना, उसमें तो कुछ अच्छे आचरण के हैं, इसलिए कुछ उसमें ब्राह्मण हैं इसलिए उनको छोड़ दिया गया।
आप वही तो मैं कहूँ, ये आपने सुना होगा ना, फूट डालो और शासन करो, आपने सुना है ना। तो भारत में अभी यही किया जा रहा है हिंदू मुस्लिम के नाम पे। क्या अगर हिंदू की बेटी होती तो ये हिंदू जी के लिए बहुत बड़ा मुद्दा होता है क्या, बड़ी बात होती है क्या? ये हिंदू की बेटी नहीं है, मुसलमान है इसलिए क्या? पूरे भारत को लोग समझ नहीं रहे, अंधभक्त समझ नहीं रहे हैं। पूरे भारत को ये दो टुकड़ों में बांटा जा रहा है, हिंदू मुस्लिम में बांट के ये अपनी राजनीति, गंदी राजनीति कर रहे हैं। इन्हें बस सत्ता से मतलब है, गद्दी से मतलब है, इनके अलावा और किसी चीज़ से मतलब नहीं है। इसलिए मैं लोगों से ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि 2024 के चुनाव में हमें नीतीश जी को प्रधानमंत्री के रूप में स्वीकार करना है, उन्हें प्रधानमंत्री बनाना है, ताकि जो भारत का दुर्दशा हो रहा है उस दुर्दशा से हमें मुक्ति मिल सके।
क्या लगता है अगर नीतीश कुमार जी प्रधानमंत्री बनते तो महिला कितना सुरक्षा मिल पाएगा महिलाओं को?
जी बिल्कुल, आप बिहार में महिलाओं की दशा को देख लीजिए। आज हमें उड़ान देने वाले, हमें पंख देने वाली, हमें पहचान बताने वाले, हम आज जो भी जगह पे हैं आज हम अपने नाम से जाने जाते हैं। हमारा परिचय पहले क्या हुआ करता था, इसकी वाइफ, इसकी बेटी, लेकिन आज हम अपने हर क्षेत्र में हम आज आगे हैं। साइकिल से लेके पढ़ाई, शिक्षा, कम उम्र में शादी पे रोक, शराबबंदी, सब कुछ ये इनडायरेक्टली या इनडायरेक्टली बोल दीजिए तो सबका फायदा महिलाओं को हुआ है। आरक्षण जो दिया गया है आज इस क्षेत्र में भी देख लीजिए, महिला चुनाव लड़ सकती है जो कि पहले सोच भी नहीं सकती थी। तो
एक 80 साल की महिला bilkis bano को न्याय दिलाने के लिए सड़क पर उतरी, जिनका पैर एक सड़क पर है और एक गड्ढा में उनका पैर है। अब बताइए उनको क्या ऐसी मजबूरी पड़ गई, ऐसी क्या ज़रूरत पड़ गई जो कि 78-80 साल की एज में होते हुए भी पटना की सड़कों पे उतरकर ये चिल्ला रही हैं कि bilkis bano को न्याय दो, हम लोग कोई भी सुरक्षित महसूस नहीं करती हैं, हमारी बेटियां जब घर से निकलती है तो हम लोग डर लगता है हम लोग को बाहर निक-, निकलने से उन लोग को।
जी बिल्कुल, सोचिए जब मैंने सुना था कि इंदु गोस्वामी जी ने ये कहा है कि ये बहुत ही छोटा मामला है और जितने भी बीजेपी के नेता नेत्रियां हैं उन्होंने कभी तक कुछ भी नहीं कहा, चुप्पी साध रखा है। वो देखती है कि राहुल गांधी जी ने कहाँ जाके प्रणाम किया कि नहीं, कौन से रास्ते से गए, कौन से ब्रांड का टी शर्ट पहने, तो देश क्या इससे चल जाएगा? नहीं, देश इससे नहीं चलेगा। ये लोग देश भारत को मुद्दे से भटका रहे हैं, भारत को पतन की ओर ले जा रहे हैं, तो इसको इससे बचाना होगा। ये बहुत 80 साल की महिला, आप सोचिए, मैं खुद मैंने भी जब सुना ये तो मेरा रूह कांप उठा था कि कैसे उसे रिहा कर दिया गया। तो पक्का ये जो बीजेपी की महिलाएं होंगी अपने घर जाके अपने बेटा बेटियों को भी उन वीरों की गाथाएं सुनाती होंगी, उनके जैसे बनने को कहती होंगी कि बेटा कोई दिक्कत नहीं है, वो अच्छे संस्कार के हैं, तुम भी ऐसा करो, वो ये भी कह सकती होंगी। तो वीर वीर गाथा उनके घर में चलता होगा, तो इससे भारत बर्बादी की ओर जा रहा है। इससे ऐसे कुकर्म करने वाले लोगों का मन मनोबल और बढ़ रहा है। तो शर्म आनी चाहिए मोदी जी को कि अभी तक उन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया ये इंदु गोस्वामी के खिलाफ।
महिला देश में कितना सुरक्षित हैं और क्या महिलाओं के लिए क्या सुरक्षा है देश में?
महिला अगर सुरक्षित होंगी तो दो दिन पहले भी आपने देखा कि एस टी एस सी महिला जो लखीमपुर खीरी की थी, जो उसके रेप करके उसे मार दिया गया।
लखीमपुर खीरी,
अभी आप देखे होंगे कि कितनी सारी ऐसी महिलाएं हैं जिनके साथ इस तरह का व्यवहार हो रहा है ना, वो और चुपचाप, क्योंकि उन्हें पता है कि कुछ सजा नहीं होने वाला। मोदी जी बस बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा देते हैं, लेकिन शायद जो उनके मन में था, उन्होंने जो एक बार कहा था कि बेटी बचाओ बेटी पटाओ, यही शायद सही था, यही बोल के उन्होंने और मनोबल सबका बढ़ा दिया, जो कि आज हम महिलाएं, बहनें, बेटियां सब भारत में असुरक्षित महसूस कर रही हैं।
ठीक है, हमारे साथ सुप्रिया खेमका जी थी जो कि JDU की प्रदेश महासचिव हैं। इन्होंने तमाम सवालों की जवाब दिया। जैसे कि अभी तक कोई भी हिंदू संगठन से निकलकर bilkis bano को न्याय दिलाने के लिए सड़क पर नहीं निकला है, और ये मैं दावे के साथ में कह सकता हूँ इस बात को, जिस तरह से एक 80 साल की महिला bilkis bano को न्याय दिलाने के लिए सड़क पर उतरकर उनके लिए चिल्ला रही है, bilkis bano को न्याय दो, bilkis bano को न्याय दो, लेकिन फिर भी हमारे प्रधानमंत्री जी कुछ नहीं सुनते हैं। कल हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी का जन्मदिन है, पटना में हर जगह पे बड़ा बड़ा पोस्टर लगा हुआ है, और कल भाजपा के कुछ नेता उनके जन्मदिन पे मौन व्रत रखेंगे कि नीतीश कुमार को कुछ सद्बुद्धि मिले। हालांकि अभी से कुछ दिन पहले तक जो बिहार में शिक्षक अभ्यर्थी हैं वो भाजपा के लिए मन व्रत रखते थे कि उनको सद्बुद्धि मिले। अब सीधे भाजपा वाले मन व्रत रखेंगे कल कि उनको सद्बुद्धि मिले, और कल ब्लड डोनेशन का काम भी करेंगे वो लोग। अब सोचिए, एक bilkis bano को न्याय दिलाने के लिए कोई भाजपा का नेता नहीं बोलता है, और एक बोलता भी है तो कहता है कि, कहती है कि बहुत छोटा सा मामला है। सोचिए, छोटा सा मामला, एकदम कोई रेप कांड कोई छोटा नहीं होता है, वो अपने आप में एक बहुत बड़ा सवाल होता है और बहुत बड़ा बात होती है वो। सोचिए, देश में हमारी महिला कितना सुरक्षित है, इन्होंने तमाम सवालों का जवाब दिया। इनका साफ साफ कहना है कि अगर देश को बचाना है, महिलाओं को सुरक्षा प्रदान करना है, तो 2024 में JDU की यानी महागठबंधन की सरकार बनानी होगी, नीतीश कुमार को प्रधानमंत्री बनाना होगा। यही बोली ना आप?
जी बिल्कुल, तभी ये देश का अब कुछ हो सकता है, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी जी अब भारत के ऊपर एकदम कलंक बन चुके हैं। जो भी उन्होंने वादा किए, रोजगार का वादा, पंद्रह पंद्रह लाख रुपए का वादा, खुद अमित शाह जी कहते हैं, एक इंटरव्यू में मैंने उनका देखा, उसमें खुद कहते हैं कि वो तो आप भी जानते हैं कि पंद्रह पंद्रह लाख का वादा कह दिया, थोड़ी ना ऐसा होता है, सब जुमलाबाजी है।
सब जुमलाबाजी हो गया। चलिए, 15 लाख का जो भी वादा था वो तो सब जुमलाबाजी है, हम भी जानते हैं और आप भी जानते हैं। शायद कहीं आपके खाता में आ गया हो या किसी भाजपा के सांसद के या विधायक के खाता में आ गया हो, लेकिन किसी के आम आदमी के यहाँ वो पैसा नहीं गया। भाजपा के खाते में भी गया हो तो ब्लैक मनी के थ्रू गया होगा, ना कि व्हाइट मनी के थ्रू गया होगा। तो फिलहाल इस बातचीत में इतना ही। मेरा नाम आदित्य है, आप thepanchayat देख रहे थे। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट्स करके बताइए, और bilkis bano को न्याय दिलाने के लिए जरूर आप लोग सड़क पर उतरिए, आंदोलन कीजिए, उनको न्याय मिलना ही मिलना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।